आए। जैसे आप देखें, आप जब कभी जमीन पर पानी गिरा दें, धरती पर पानी गिर जाए, वो पानी स्वाभाविक गड्ढे में चला जाता है। पानी को गड्ढे में ले जाने के लिए कोई अतिरिक्त प्रयास नहीं करना पड़ता, कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती। लेकिन उसी पानी को यदि कहीं ऊंचे स्थान पर ले जाना हो तो किसी यंत्र की आवश्यकता पड़ती है। ऐसे ही हमारा मन स्वाभाविक संसार में जाता है। जिस संसार का अनादिकाल से हमारा मन अभ्यासी है, जिस संसार का हमारा मन अनादिकाल से अनुभव करते आया है, वहां ले जाने के लिए कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती, बल्कि हमारा मन स्वाभाविक संसार अर्थात काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार में खड़ा होता है। लेकिन जब मन को योग में लगाना हो, इस मन को ध्यान में लगाना हो, सत्य में लगाना हो, अहिंसा में लगाना हो, तो थोड़ी सी तप की आवश्यकता पड़ती है, थोड़ी साधना की आवश्यकता पड़ती है। और वही साधना, वही तप हम नहीं करना चाहते। आज हमने धर्म को भी रेडीमेड बना लिया। जिस प्रकार आज खाना रेडीमेड हो गया, आज कपड़े रेडीमेड हो गए, जूते चप्पल जितने भी हमारे प्रयोग की चीजें हैं सब रेडीमेड, उसी तरह से हमने धर्म को भी रेडीमेड बना लिया कि कहीं गए, एक अगरबत्ती चढ़ाया, कहीं हाथ जोड़े और हमारा बेड़ा पार हो जाए। रेडीमेड का मतलब जानते हैं? रेडी मतलब तैयार और मेड मतलब पागल। जो तैयार पागल है वो रेडीमेड के चक्कर में पड़ता है। इसलिए कोई आदमी इस धर्म को भी रेडीमेड मत बनाइए। धर्म तो जीवन जीने की कला है, ये सत्संग तो जीवन जीने की स्थिति है। जब ये हमारे जीवन में आ जाए तो क्या सुबह, क्या शाम, क्या दोपहर, क्या खेत, क्या खलिहान, क्या बाजार, क्या घर, क्या भारत, क्या विश्व के किसी देश, वहां हम प्रेम में ही होते हैं, वहां हम सत्य में ही होते हैं, वहां हम क्षमा, दया, करुणा में ही होते हैं। इसके लिए अतिरिक्त प्रयास नहीं करना पड़ता। अभी हमें प्रेम के लिए, सत्य के लिए अतिरिक्त प्रयास करना पड़ता है, जबकि क्रोध के लिए हमें अतिरिक्त प्रयास नहीं करना पड़ता। किसी आदमी के साथ झगड़ा हो जाए, किसी आदमी के साथ आपका विवाद हो जाए, तो आप एक क्षण देर नहीं करते, आपके भीतर से क्रोध की धारा प्रवाहित होने लगती है, आपके भीतर से गालियों की बौछारें शुरू हो जाती है। लेकिन कहीं सत्य कहनी हो, कहीं प्रेम की बातें आ जाए, कहीं धर्म की बातें आ जाए, तो हम सिर खुजलाते हैं कि अब क्या करें। इसका मतलब है हमारे हृदय में अभी प्रेम, सत्य, अहिंसा, करुणा जिस को प्रवाहित होना था वो सहज नहीं है, वो उसकी अभी हमने सिर्फ चादर ओढ़ी है। अभी तो हमारे जीवन में सहज क्रोध है, हमारे जीवन में सहज अभी अहंकार है, जो कि कहीं भी खड़ा हो जाता है। और आश्चर्य की बात यह है कि जब प्रतिकूल अवस्था हो, विषम परिस्थिति हो, उस वक्त ही हम हार जाते हैं। जैसे कोई युद्ध, आज भारत के पास सामरिक तौर पर बहुत से मिसाइल हैं, तोप हैं, टैंक हैं, लड़ाकू विमान हैं, एक से एक एटम बम है, लेकिन आप जरा ध्यान देना, कहीं पाकिस्तान से युद्ध हो जाए और भारत की सेना अपना सारा अस्त्र, सारे हथियार दिल्ली के किसी भवन में सिर्फ प्रदर्शनी में लगा दे तो आप क्या कहेंगे कि सेना पागल हो गई क्या? अरे वो लड़ाकू विमान किस काम का, वो टैंक किस काम का, वो एटम बम किस काम का जो इस युद्ध में काम नहीं आया। जरा उसी तरह से अपने जीवन में Vichar करना। हमारे पास भी अस्त्र है प्रेम का, हमारे पास भी अस्त्र है सत्य का, हमारे पास भी अस्त्र है करुणा का, लेकिन जब परिस्थिति कभी विषम हो जाती है, क्रोध की परिस्थिति हो जाती है, उस वक्त हम हथियार डाल देते हैं, प्रेम का अस्त्र धर देते हैं और क्रोध का ही हथियार प्रयोग करने लगते हैं। उस वक्त हम वही प्रतिकूलता के अनुसार अपने आप को ढाल लेते हैं जिस युद्ध के लिए हमें प्रेम की आवश्यकता थी, जिस युद्ध के समय हमें सत्य की आवश्यकता थी, जिस युद्ध के समय हमें सारे सद्गुणों की आवश्यकता थी, उस वक्त ही हमने अपने जीवन को बुराइयों से ही ढक दिया और इस तरह से हम पुनः उसी मार्ग पर चल पड़े होते हैं जिस मार्ग से आज भारत का पतन हो रहा। इसलिए मैंने निवेदन किया कि ये सत्संग जो हमारे जीवन को उद्घाटित करता है, परम पूज्य सद्गुरुदेव जी ने कहा निश्चय ही ये सत्संग हमारे जीवन को उद्घाटित करता है, लेकिन इसके लिए हमें सजग और पूर्ण होश के साथ गुरुजनों के Vichar सुनना होगा और किसी भेदभाव के बिना हम ज्ञान को जीवन में धारण करें और ये चेष्टा करें कि जो हमारे देश की संस्कृति रही है, जिस देश की संस्कृति, जिस देश की पहचान राम कृष्ण, बुद्ध, महावीर, Kabir और शहीदों में भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, वीरांगनाओं में लक्ष्मीबाई से रही हो, हम ये चेष्टा करें कि आज उस देश की पहचान पुनः उसी साधना के पथ पर चलकर हो, आज पुनः उस देश की पहचान ज्ञान मार्ग पर चलकर हो, क्योंकि आज हमारे देश की पहचान कहीं ना कहीं अभिनेता, अभिनेत्री और खिलाड़ियों के द्वारा होते जा रहा है। जिस देश की पहचान संत, मनीषियों और शहीदों से था, जिसके सामने पूरा विश्व झुकता था, आज हमें उसे पुनः धारण करने की आवश्यकता है। बस इतना ही कहकर Vani को विराम देता हूं।